लाइट हाउस की चुडैल अनूप की हाले में ही पोर्ट ट्रस्ट की सरकारी नौकरी लगी थी वो पोर्ट ट्रस्ट का इंजिनियर था उसे सागर के किनारे बने लाइट हाउस के देखबाल की जिम्मेदारी सौपी गई थी उसका पोस्टिंग ओडिसा के चांदीपूर में था उसे और भी खुशी थी कि उसे सागर के किनारे काम करने का मौका मिला बचपन से ही न जाने क्यों उसे सागर से बहुत अपनापन महसूस होता था एक दिन उसे चांदीपूर से करीब 20 किलोमेटर दूर एक विरान से इलाके में भेजा गया और वहाँ का लाइट हाउस करीब 100 साल पुराना था जिससे ठीक करने के लिए इसे वहाँ भेजा गया था वो वहाँ पहुचा तो वहाँ के लाइट मास्टर ने उसका स्वागत किया अनुप ने हिमेश से हाथ में लाया और कहा ये लाइट हाउस तो बहुत ही पुराना है, इसी वज़े से शायद बहुत सुन्दर भी है, क्यूंकि आज कल तो ऐसे लाइट हाउस बनते ही नहीं है, हिमेश सहाब जरा उपर चल कर देखते हैं कि मामला क्या है, अब तो शाम हो चलिए, लाइट हाउस में लाइट जलने का अभी वक्त हो गया है, तो बारी की से कल जांच करेंगे, जी सर, ठीक है, दोनों उपर जाने लगे, और उपर पहुँचकर अनुप ने उपरी तोर पर ही जांच की, फिर उसने हिमेश से कहा, मुझे अभी तो कुछ ज्यादा खराबी दिख नहीं रही है, कल देखते हैं अ 9 बजे लाइट हाउस के ऊपर अकेले ही चला गया, और वहां लगे मशीनों की, उसने बारी की से जांच परताल शुरू की, तभी उससे ऐसा लगा कि उसके गर्दन के पास कोई सांस ले रहा हो, और वो तुरन पीछे मुड़ा, मगर वहां कोई नहीं था, शायद ये मेरा म सागर से आती ही गर्म हवा होगी, फिर अनुप वापस अपने काम में लग गया, लेकिन अचानक उससे लगा कि उसके हाथों को किसी ने जोरों से पकड़ रखा है, और जिस कारण वो अपना हाथ नहीं हिला पा रहा था, अनुप घबरा कर चिलाया, कौन है जो ये बेहुदार कते कर रहा है, सामने आओ, तब ही एक औरत की खिलकिलाती हसी सुनाई दी, अनुप के माथे पर डर से पसीने आने लगे, मगर वो निडर बनकर खड़ा रहा, और कहा, अगर आपको मुझसे कुछ कहना है, तो आके कह सकती हैं, यू ये सब करने की कोई जुरूरत नहीं है, आप सीधे मुझसे आकर बात कर सकती हैं, फिर उस आरत की आवाज आई, तू बूल गया, तेरा तो ये दूसरा जनम है, लेकिन मैं कैसे बूल सकती हूँ, याद कर तू पिछले जनम में एक बड़े से शिप का इंजिनियर था, और उसी शिप में म उसे पुलिस के हवाले कर दिया था, और जियल में ही वो जल बसा था, और मैंने तब से ये ठान लिया था, कि मैं तुझे चैन से जीने नहीं दूंगी, मगर बिमारी की वज़े से मेरे शरीर ने मेरा साथ चोड दिया, अब तुझे मुझसे कोई नहीं बचा सकता, अब मु पुराने टूटे-फूटे समानों के पीछे छुप गया और कुछ देर बाद वो चुडएल अनुप को पूरी तरह से नजर आने लगी। तू छुपे रहे, मैं यहां से हिलूंगी भी नहीं। तू खुद ही बाहर आकर मुझसे अपनी जान की भीक मांगेगा। अनुप साहस जोड़ते हुए बाहर निकला और उससे कहा, नारायर ने गयर कारूनी काम किया तो उसे उसकी सजा उसे मिली और पिछले जनम से मेरा अपक्या रिष्टा। तू मुझे ये समना सिखा, मैं तेरी एक नहीं सुनने वाली। अनुप ने उसे बातों में उलजा कर साथ लिये हुए स्टन्ट पैटन से बड़ी ही चालाकी से अपने पास ले आता है। और जैसे ही चुड़ेल अनुप की तरफ गुस्से में बढ़ती है, तो अनुप ने उस 440 वोल्ट कट पैटन उस चुड़ेल को लगा दिया, और ज चुड़ेल आटो रिक्षा में पैसे देने पड़ेंगे, वहां से लोटने में सवारी नहीं मिलती है ना। जरूर, इसकी चिंता मत करो। शंकर ने उस औरत को अपने रिक्षा में बिठाया और चल पड़ा गुबिनपुरी की तरफ। मनही मन वो सोच रहा था, आज भगवान कुछ ज्यादा प्रसन है वारी से कमाई आज अच्छी आ गई, तो दिन की कमाई भी अच्छी रहेगी। शंकर मन ही मन खुश हो कर आटो चला रहा था। गोविनपुरी शहर के एक किनारे बसा हुआ एक नया इलाका था। इकके दुक्के लोगों ने ही उस तरफ अपना मकान बनवाया था। पीछे उस सुन्दर औरत की जगा एक खुंकार चहरे वाली भयानक सी औरत बैठी थी। शंकर ने जैसे तैसे अपनी रिक्षा रोकी। आप कौन हो? और वो सुन्दर मैडम खा गई। अहाहाहा! मैं ही वो औरत हूँ जिससे तुमने अपनी रिक्षा में बिठाया था। अ मैं चहरा बदल कर तेरे ओटो में बैठी थी। चल अब काम की बात करते हैं। सुन्दर अब तु मेरे साथ चल रहा है चुडैलो की दुनिया में। हमारी चुडैलो की दुनिया में कोई ओटो नहीं चलती। तो हमने सोचा हमारी दुनिया में भी ओटो रिक्षा चलनी चा प्रोड़कर जमीन में गाड़ दोंगी। ऐसा मत करो चुड़ेल माता, अब बिना की रहा दिया चली जाना, माफ करो मुझे। अब तो तुझे मेरे साथ चलना ही है। ये कहकर उसने ताली बजाई तो शंकर का दिमाग घूमने लगा और वो बेहोशी के हालत में आ गया। जब उसकी आखें खुली तो उसने देखा वो भूत, प्रेत और चुड़ेलों की दुनिया में अपने आटो में बैठा है। और चारो तरफ से भूत, प्रेतों और छो कर देख रहे थे, सब एक से बढ़कर एक खतरनात थे, फिर एक चुड़ेल के बच्चे ने कहा, मा, ऐसा होता है क्या आदमी? कितनी अच्छी मांच की मैकारी है इसके बदन से, थोड़ा सा मांच इसके बदन से खालूं। दूसरा बच्चा, अरे क्या नरम नरम मांच है इसके, मुझे इसका मांच चाहिए माँ, अब इसी वक मुझे इसका मांच चाहिए माँ। बड़ी मुश्किल से, चुड़ेले अपने बच्चो को शंकर से दूर रख रही थी, तभी उसके रिक्षे में बैठने वाली चुड़ेल आई, क्यों रे शंकर, होशा गया, अपसे तू इसी चुड़ेलो की बस्ती में ओटो चलाया करेगा, नहीं तो तुझे बच्चो के हवाले अब भी करती हूँ, फिर देख तेरा क्या हाल होता है, नहीं नहीं चुड़ेल माता, ऐसा मत करना, मैं यहीं आपकी बस्ती में ओटो चलाया करूँगा, आप लोगों को किराय देने की भी कोई जरूरत नहीं है, दिन भर शंकर चुड़ेलो और उनके बच्चो को आटो में बिठा कर इधर उधर आता जाता रहा, रात में ही उसे चुट्टी मिली, तो वो आटो में लेटा सोच रहा था, मुझे मुक्ती दिलादो भगवान, इन जान लेवा चुड़ेलो से, कोई तो उपाय से मेरे दिमाग की बत्ती जलादो भगवान, फिर अच्चानक से उसे एक उपाय सूजा, अब देखता हूँ तुम चुड़ेलो को, देखता हूँ तुम कैसे बचते हो, उसने अपने रिक्षा के बैटरी तार को छुपा कर, सीट के साथ अच्छी तरह लगा दिया, सुभा हुई, तो वही चुड़ेल जिसने शंकर को जबरन चुड़ेलो की दुनिया में लाई थी, वो आई, क्यों रहे शंकर, देख, आज भी मैं तेरी पहली सभारी हूँ, चल चल, जल्दी चल, चुड़ेल आटो में बैठी, शंकर ने जैसे ही आटो स्टार्ट किया, आटो रिक्षा के बैटरी के बिजली का करेंट सीट में छुपी तार से होकर, चुड़ेल को जबर्दस बिजली का जटका मारा, चुड़ेल को बिजली के जटके ने आटो से बाहर फेग दिया, चुड़ेल कुछ देर तक सुन होकर पड़ी रही, जब उसे होश आया, अरे बाबरे, मैं तो मरी, मुझे आटो में अब नहीं बैठना, ये इनसान तो चुड़ेलो की भी जान ले सकता है, इनसे चुड़ेलो को दूरी रहना चाहिए, ये कहकर वो हवा में गायब हो गई, और तभी शंकर के चारो तरफ अंधेरा सा चा गया, कुछ पल बाद जब अंधेरा हटा, तो शंकर ने देखा कि वो अपने आटो रिक्षा समेथ अपने घर के बाहर खड़ा है, एक बार की बात है, एक पती पतनी अपने शहर से दूर एक नए शहर में बसने जा रहे थे, उनकी हाली में शादी हुई थी, राकेश एक अनात था, और वो अपने मामा मामी के साथ रहता था, उसने अच्छे से पढ़ाई लिखाई करके एक अच्छी खासी सरकारी नौकरी पासिल कर लिया था, देख राकेश, दूर जा रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि हमें पैसे न भेजे, हमें हर महिने के शुरुवात में पैसे मिल जाने चाहिए, बेटा, अपना ध्यान रखना और वहाँ पहुँच कर हमें बता देना, दोनों सबसे मिलकर निकल पड़े नए शहर के लिए, तुम्हारी मामी को तो तुम एक आँख नहीं भाते, न जाने क्यूं तुमसे इतनी नफरत करती है, बहुत अच्छा हुआ कि हम शादी के एक हफते में ही वहाँ से निकल गए, परना मैं तो वहाँ पागल हो जाती, बात करते करते दोनों अपने नए शहर पहुँच गए, और कैब ने उन्हें उनके नए घर के सामने लाकर उतार दिया, बाहर कुछ लोग उन्हें चौक कर देख रहे थे, मानो जैसे कोई भूत देख लिया हो, दोनों ने इस चीज़ को इतनी एहमियत नहीं दी, और अपने नए घर के अंदर प्रवेश किया, वाह, ये घर तो बहुत ही सुन्दर है, बस घर के बाहर की हालत ऐसी है, मानो कोई भूत बंगला हो, अब तो कल ही किसी को बुला के, बाहर की साफ सफाई करवा दूँगी, अरे वाह, ये तो कितना सुन्दर और बड़ा आइना है, इसे हम अपने बेडरूम में लगाएंगे, ठीक है? हाँ, ठीक है, तुम्हें जो करना है करो, यहाँ तुम्हें कोई रोकने टोकने वाला नहीं है, अगले दिन, निश्या ने पास के दुकान से, एक सफाई करने वाले को बुलाया, उसने पहले तो घर देखकर ही इंकार कर दिया, मैडम, घर के अंदर का वो आइना भी वैसा ही है क्या? क्या मतलब? और तुम्हें कैसे पता उस आइने के बारे में? आप से पहले यहाँ जितने भी परिवार रहने आये हैं, वो सबके सब गायब हो गये हैं, उनका कोई अता-पता नहीं चला, और यहाँ तो यह भी कहा जाता है, कि उस आइने में कोई जादू टोना किया गया है, और मैडम जी, और एक बात, किसी का इस्तमाल किया हुआ आइना कभी घर पे नहीं रखा करते हैं, यहाँ के लोग ऐसी बातों पे भरोसा कैसे कर सकते हैं? खेर, मैं इन सब बातों को नहीं मानती, तुम अपना काम करो, खतम होने पर पैसे लेकर चले जाना। उसने अपना काम खतम किया, और अंदर से पैसे लेकर आ गया, और बाहर आकर मुस्कुराया और चला गया। रात को निशा को अजीब सी आवाज आई, वो उस आइने के पास गई तो आइने के अंदर से बहुत सी आवाजे आ रही थी और जैसे ही उसने वहाँ कान लगाया तो अचानक उसे नीचे से किसी ने खीच लिया और उस आइने के अंदर वो फस गई उसने अंदर से बहुत चीखने चलाने की कोशिश की पर उसकी आवाज बाहर तक नहीं आ रही थी और ना ही वो बाहर से दिखाई दे रही थी उसने अंदर देखा तुम तो वही हो जो आज सुबह घर साफ करने आया था और तुम ऐसी कपड़ों में क्यों हो और ये कितने लोग हैं ये सब कौन हैं मैं एक तांतरिक हूँ मैं रूहों को कबजा कर उन्हें मजबूर करता हूँ कि वो लोगों को परिशान करे और फिर लोग बेरे पास दोड़े चले आते हैं और उसे मैं बहुत सारे पैसे कमाता हूँ तुमारे मरने तक तुम अब यहीं रहोगी और अगर तेरी किस्मत अच्ची हुई तो तू कल भी यहां से निकल सकती है राकेश ने अगले दिन निशा को तो बहुत धूंडा पर वो उसे कहीं नहीं मिली तो वो तांत्रिक सुभा उसके घर जा पहुचा और राकेश से कहा मुझे पता है कि तुमारी बीवी गायब है तुम मुझे पचास जार दो तो मैं एक हवन करवाऊंगा जिससे तुमारी बीवी तुमारे पास वापस आ जाएगी राकेश को उस पे शक हुआ उसने उसे मना करके वापस भेज दिया पर उसका पीछा करने लगा था उसने देखा कि वो पीछे से उसी के घर के अंदर एक छोटे से गड़े से गया और फिर वहाँ अपने आप दिवार आ गई उसने तुरन पुलिस बुलवाई और उस सुरंग को खोदने लगे और फिर वो एक अंधेरे कमरे में जा पहुँचे जहां बहुत सारे लोग थे और उन में से एक उसकी पत्नी भी थी और फिर उस तांत्रिक को पुलिस वालों ने गिरफतार कर लिया सारे लोगों ने राकिश का शुक्रियादा किया और साथ ही उस आइने को भी तोड़ दिया गया और उस सुरंग को बन कर दिया गया हमेशा के लिए